हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। दोस्तों आज एक नए अपडेट के साथ आ रहे हैं जो कि UP PCS-J main examination से रिलेटेड होगा। साथियों इसमें हम बात करेंगे यूपी REVENUE CODE 2006 के ANSWER WRITING के बारे में और कौन-कौन से ANSWER WRITING आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगे, उन्हीं सभी ANSWER WRITING को हम यहाँ पे करने वाले हैं। साथियों आप सभी को पता है कि मैं ANSWER WRITING करा रहा हूं और साथ-साथ मैं आपको ये भी बता देना चाहता हूं कि जितने भी लोकल लॉस हैं, जो भी आपके मेन एग्जामिनेशन के पर्पज़ से हैं, उन सभी लोकल लॉस से रिलेटेड जो भी आंसर हो सकते हैं उन सभी ANSWER WRITING को मैं कराने का भरपूर प्रयास करूँगा। जैसे आज मैंने उत्तर प्रदेश नगर पालिका अधिनियम 1916 को मैंने करा दिया, साथ-साथ मैंने ये मेरा पार्ट थर्ड है, आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने पार्ट 2 ऑलरेडी इसका करा दिया है उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 का। और साथियों इसमें मैं बता रहा हूँ जो अमेंडेड सेक्शन जो 2022 में, जो 2021 में अमेंड किया गया है, उस अमेंडमेंट को भी मैं यहाँ पे लेकर के आया हूँ और मैं आपको अभी शो करने वाला हूँ कि क्या अमेंडमेंट करके इसमें डाला गया है। तो साथियों बिना देर किए हम इस ANSWER WRITING को स्टार्ट करते हैं और इसमें हम जानेंगे कौन-कौन से ANSWER WRITING हमारे मेन एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट हैं। साथियों आप सभी को पता है कि यूपीएससी के फॉर्मेट में ANSWER WRITING हम करते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो है उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 के बारे में हम बात करेंगे। देखिए क्वेश्चन कौन सा है, वे कौन से नए प्रावधान हैं जो राजस्व संहिता में प्रावधानित किए गए हैं, वे कौन-कौन से नए प्रावधान हैं जो राजस्व संहिता में प्रावधानित किए गए हैं, मीन्स कि जिनको जिनको नए प्रावधान हैं उनको कौन-कौन से प्रावधान ऐसे जिनको इस बार इनकॉर्पोरेटेड किया गया है उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता अधिनियम में। तो साथियों ये अपडेटेड नोट्स है, आप इस अगर अपडेटेड नोट्स से पढ़ेंगे तो आपके लिए बिल्कुल सही रहेगा क्योंकि आपको अपडेट आंसर ही आपके एग्जामिनेशन में लिखना है। देखिए तो आंसर इसका कैसे मैंने फ्रेम किया है। उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 में निम्नलिखित प्रावधानों और नए प्रावधान किए गए हैं। कौन-कौन से प्रावधान किए गए हैं और कैसे कैसे प्रावधान किए गए हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे डिटेल एनालिसिस करेंगे। सबसे पहला क्या किया गया है, सरकारी पट्टे को जोतदार के रूप में परिभाषित करना किसके अंतर्गत बताया गया है, तो धारा 147 के अंतर्गत ये बातें हमको बताई गई है। किसके अंतर्गत बताई गई है साथियों, तो धारा 147 के अंतर्गत बताई गई है। हम उन धारा को भी कोट करेंगे जो इस बार आपके लिए अमेंड करके लाया गया है और उसमें कुछ संशोधन किया गया है। सभी चीज़ों को मैं यहाँ पे रखने का भरपूर प्रयास करूंगा जिससे कि आपका एग्जामिनेशन में बेहतर परफॉर्मेंस हो सके अदर स्टूडेंट्स के तरह से। सरकारी पट्टे के वंशजों और उत्तराधिकार का अधिकार प्रदान करना, ये भी हमको नया डाला गया है, नया प्रावधान किया गया है। साथ साथ हम जो थर्ड यहाँ पर देखने जा रहे हैं साथियों, थर्ड में कह रहा है भूमि प्रबंधक समिति के द्वारा कार्य संपादन न करने की दशा में, किसके द्वारा, जो भूमि प्रबंधक समिति है उनके द्वारा कार्य का अगर संपादन न किया जाए तो उस दशा में नायब तहसीलदार को उस राजस्व गांव की भूमि प्रबंधक समिति घोषित करना, तो वो उनके द्वारा क्या किया जाएगा, घोषित किया जाएगा। किसके द्वारा, तो जो नायब तहसीलदार साहब होते हैं, नायब तहसीलदार का ये कर्तव्य होगा कि राजस्व गांव की भूमि प्रबंधक समिति को क्या करेंगे, वो घोषित करेंगे कि हाँ कौन सी, कौन सा जो गांव का ये जमीन है वो भूमि वो राजस्व वो राजस्व गांव भूमि प्रबंधक समिति घोषित उनका कर्तव्य होगा। आगे देखिए, गर्भस्थ शिशु, गर्भस्थ शिशु को उत्तराधिकार में एक अंश आवंटित करना, ये कहाँ हमको बताया गया है, एक एक जो अंश होगा, जो एक हिस्सा होगा, कैसे आवंटित होगा, ये हमको बताया गया धारा 114 सब क्लॉज ए के अंतर्गत ये हमको देखने के लिए मिलता है। साथियों ये ऐसा चीज़ है जिसमें हम कॉन्सेप्ट आपको नहीं बता सकते हैं, जो जो इनकॉर्पोरेटेड हुआ है, जिसको जिसको नए प्रावधान को डाला गया है 2021 के संशोधन में, उसी चीज़ को हम यहाँ पे आपके सामने रख रहे हैं। हत्यारे को उत्तराधिकार से वंचित करना, जो कि बताया गया है धारा 114 सब क्लॉज सी के अंतर्गत आप देखेंगे तो आपको ये देखने के लिए मिलेगा। नेक्स्ट की बात करते हैं, जिन राजस्व ग्रामों में राजस्व अभिलेख उपलब्ध नहीं है, किस चीज़ की बात कर रहा है, जहां पर राजस्व का अभिलेख है, कोई डॉक्यूमेंट उपलब्ध नहीं है, उनमें सर्वेक्षण व अभिलेख की क्रियाओं द्वारा अभिलेख तैयार करना। और ये बताया कहाँ गया है, तो हमारे राजस्व उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 के धारा बावन के अंतर्गत ये हमको बात बताई गई है। अब आगे देखिए साथियों, राजस्व अधिकारियों की अनुमति से फलदार वृक्ष लगाना, धारा सत्तावन के अंतर्गत ये बात बताई गई है। नेक्स्ट कर रहा है, भूमिधर या ग्राम सभा की भूमि पर बने हुए भवनों को बंदोबस्त भवन स्वामी के नाम नाम किया जाना, ये कहाँ बताया गया, तो धारा 67 सब क्लॉज ए के अंतर्गत ये बातें आपको बताई गई हैं। एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट अपवाद रखा गया है और साथियों इस अपवाद को आपको समझना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अपवाद आपको लिखना जरूरी होता है, क्योंकि जब तक आप एक्सेप्शंस अपने आंसर में नहीं देंगे तब तक मजा नहीं आएगा, अगर एक्सेप्शन है तो। अपवाद परंतु, और अपवाद के साथ साथ क्या है, ये प्रोवाइजो है, परंतु यदि पहले से पक्का मकान है तो नहीं मिलेगा। क्या नहीं मिलेगा, जो राजस्व संहिता की बात की जा रही है, अगर पहले से पक्का मकान है तो इस पे किसी भी प्रकार का आपको मुआवजा एक्सेप्शन नहीं मिलेगा। यही कहाँ हमको बताया जा रहा है, ये अपवाद के अंतर्गत बताया गया। धारा सिक्सटी सेवन ए भूमिधर उनतीस नवंबर 2000 को ये बात यहाँ पे डाल दिया गया था। ठीक, आगे देखिए, किन्नर को उत्तराधिकार, किसको साथियों, किन्नर को उत्तराधिकार में अंश प्रदान करना, धारा 108 और 110 के अंतर्गत ये आप देखेंगे तो मिलेगा उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता अधिनियम 2006 के अंतर्गत। पति को आवंटित भूमि में पत्नी को समान हकदार बनाना, धारा चौंसठ और धारा 127 के अंतर्गत आपको देखने के लिए मिलेगा। तहसीलदार स्तर पर समेकित गांव निधि की स्थापना करना, धारा 69 सब क्लॉज 5 के अंतर्गत ये आपको देखने के लिए मिलेगा। साथ ही साथ आगे हम बात करते हैं साथियों, तो यहाँ पे बात करता है असामी को असंक्राम्य अधिकार वाला भूमिधर घोषित करना, और ये कहाँ बताया गया है, तो धारा छिहत्तर सब क्लॉज एक के अंतर्गत ये बातें बताई गई हैं। और नेक्स्ट जो तेरहवां नंबर का बात मैं बता रहा हूँ, पचास हजार से अधिक के राजस्व के बकाये में गिरफ्तारी करना, धारा एक सौ इकहत्तर सब क्लास पाँच के अंतर्गत ये बातें बताई गई हैं। तो साथियों आप यहाँ पे ऑब्जर्व कर सकते हैं, जो जो भी यहाँ पे इनकॉर्पोरेटेड किया गया है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, उन सभी चीज़ों को मैं यहाँ पे बताने का कोशिश किया हूँ। क्वेश्चन आपका क्या था, वे कौन से नए प्रावधान हैं जो राजस्व संहिता में प्रावधानित किए गए हैं।
जो जो भी प्रावधान किए गए हैं, जो जो नए प्रावधान हैं, जो आपके एग्जामिनेशन के लिए रेलिवेंट है, उन सभी प्रावधानों को मैंने यहाँ पे साबित करने का, शामिल करने का कोशिश किया। साथ साथ मैंने उसका आपको स्पेसिफिक सेक्शन भी मैं बताता रह रहा हूँ, जिससे कि आपको कहीं पे और भागने की और भटकने की आवश्यकता न हो। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं दोस्तों, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में आ रहा है उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता के अंतर्गत राजस्व क्षेत्रों के, राजस्व क्षेत्रों को किस प्रकार विभाजित किया गया है। कह रहा है जो राजस्व क्षेत्र है उसको किस प्रकार से विभाजित किया गया है एवं इसके गठन की क्या प्रक्रिया है, दोनों चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। और जो हम सबसे ज़्यादा अगर बात करेंगे साथियों, तो ये राजस्व क्षेत्र के बारे में बात करेंगे कि किसको हम राजस्व क्षेत्र कहेंगे। और राजस्व क्षेत्र के बारे में जब आप जान जाएंगे तो आपके एग्जामिनेशन के लिए रेलिवेंट होगा। साथियों एक इन्फॉर्मेशन आपके साथ और मैं शेयर करना चाहता हूं, इसका जितने भी क्वेश्चंस हो सकते हैं, अगर आपका कमेंट सेक्शन में कमेंट आता है, जितने भी क्वेश्चन हो सकते हैं, अगर आप कहेंगे तो मैं क्वेश्चन क्वेश्चन आप लोगों को भी एक पीडीएफ में प्रोवाइड कर दूंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपके जितने भी लोकल लॉ हैं उन लोकल लॉ से कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं। जैसे उत्तर प्रदेश नगर पालिका अधिनियम 1916 से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं, उत्तर प्रदेश नगर नियोजन और विकास अधिनियम 1973 से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं, जो कि आपके एग्जामिनेशन में बार-बार पूछा गया है। उत्तर प्रदेश जोत चकबंदी अधिनियम 1953 से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं, उत्तर प्रदेश पंचायत राज अधिनियम 1947 से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं। अगर आप लोग का पॉजिटिवली कमेंट आ रहा है तो इन सभी क्वेश्चंस को मैं आपके सामने डेफिनेटली डिस्कस करूंगा और उसमें मैं बताऊंगा भी कि ये किस एग्जामिनेशन में आपको क्वेश्चन पूछा गया है। अगर आप लोगों का पॉजिटिवली कमेंट आता है तो मैं उसको करा दूंगा अपने इसी यूट्यूब चैनल पर। देखिए अब इस क्वेश्चन का आंसर देखिए साथियों, क्वेश्चन का आंसर कर रहा है राज्य का राजस्व धारा पाँच के अंतर्गत क्षेत्रों में विभिन्न क्षेत्रों में विभाजन, इस संहिता के प्रयोजन के लिए राज्य को राजस्व क्षेत्र में विभाजित किया जाएगा। अब किस तरह से विभाजित किया जाएगा, क्या क्या चीजें विभाजित के रूप में हम देखेंगे। देखिए जिसमें कह रहा है जिसमें राज्य सरकार द्वारा राज्य को मंडलों, जिलों, तहसील स्तर पर धारा पाँच के अंतर्गत बांटा गया है। किसके अंतर्गत बांटा गया है साथियों, तो राज्य को किस स्तर पर बांटा गया, पहले मंडल में बांटा गया है, मंडल के बाद जिला में, फिर जिला के बाद तहसील स्तर पर, इसी के अंतर्गत इसी क्रम में बांटा गया। और ये हमको देखने के लिए कहाँ मिलता है, जब हम धारा पाँच को देखते हैं, किसका, उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता अधिनियम धारा पाँच देखते हैं, तो वहाँ पे हमको पता चलता है कि हाँ इसी के अकॉर्डिंग इसको बांटा गया है। वर्तमान में अट्ठारह मंडल, साथियों ये करंट स्टेटस है, वर्तमान में अट्ठारह मंडल एवं पचहत्तर जिले हैं। कहाँ की ये बात कर रहा है साथियों, तो ये उत्तर प्रदेश की बात कर रहा है कि उत्तर प्रदेश में अट्ठारह मंडल हैं एवं पचहत्तर जिले हैं। किसी जिले को मंडल से संबंध करने या मंडल में जिले को संबंध संख्या घटाने बढ़ाने का अधिकार राज्य सरकार के पास होता है। अब राज्य सरकार ये डिसाइड करेगा कि किसको हम किस मंडल के अंतर्गत रखेंगे, किसको किस मंडल के अंतर्गत रखेंगे। आप सभी को पता है कि उत्तर प्रदेश में पचहत्तर जिले हैं और पचहत्तर जिले जो हैं वो अट्ठारह मंडलों में क्या हैं, विभाजित हैं। और ये डिस्क्रिशनरी पावर किसके पास होता है साथियों? तो ये जो डिस्क्रिशनरी पावर होता है ये उत्तर प्रदेश का है मामला, तो उत्तर प्रदेश सरकार के पास होगा। अगर राजस्थान का होगा तो राजस्थान सरकार के पास होगा, अगर मध्य प्रदेश का होगा तो मध्य प्रदेश सरकार के पास होगा। तो जिसका सरकार है उसी के अंतर्गत ये उसके पास अथॉरिटी होती है, जिसे अधिसूचना द्वारा कैसे किया जा सकता है साथियों? अपनी मनमर्जी से नहीं, उसे जिसे अधिसूचना द्वारा अधिसूचित किया जाता है। धारा छः सब क्लास दो एवं नियमावली का नियम छह प्रक्रिया को स्पष्ट करता है। इसी नियमावली और इसी प्रक्रिया के अंतर्गत आपको क्या करना है, आपको मंडल में और जिलों में आपको बाइफर्केशन करना है। किस तरह से अब राज्य करता है, अब राज्य के ऊपर ये लाइबिलिटी है। राज्य क्षेत्र का विभाजन, अगर कोई भी राज्य है उसका विभाजन कैसे होता है, राज्य को राजस्व क्षेत्र में विभाजित किया जाएगा। कैसे किया जाएगा? जो मंडल में विभक्त होगा, जिसमें क्या क्या बात कर रहा है, जिसमें दो या अधिक जिले हो सकेंगे। कह रहा है मंडल में दो या अधिक जिले हो सकेंगे और प्रत्येक जिले में दो या अधिक तहसीलें भी हो सकेंगी और प्रत्येक तहसील में एक या अधिक परगने हो सकेंगे और प्रत्येक परगना में दो या उससे अधिक गांव भी हो सकेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हर एक चीज़ का अपना वैल्यू होता है, हर एक चीज़ का अपना मतलब होता है। साथियों जो शब्द यहाँ पे प्रयुक्त किया जा रहा है उसी शब्द को आपको कोशिश करिएगा कि एग्जामिनेशन में लिखिएगा, क्योंकि ये राजस्व संहिता है। और जितने भी मैं बात बता रहा हूँ, जो भी परगना की मैं बात कर रहा हूँ, साथ साथ जो भी मैं तहसील की बात कर रहा हूँ और तहसीलदार की बात कर रहा हूँ जी, और उस नायब तहसीलदार की बात कर रहा हूँ, इन सोचिएगा आप इन सभी चीज़ों को एज यूजुअल लिखने का कोशिश करिएगा, क्योंकि यही वो वर्ड है जो कि आपको नंबर आपके एग्जामिनेशन में प्रोवाइड करवाएंगे। अब देखिए राजस्व क्षेत्र का गठन धारा छह के अंतर्गत हमको देखने के लिए मिलता है कि अगर हमारे पास कोई राजस्व क्षेत्र है तो उसका गठन हम किस प्रकार करेंगे, गठन किसके पास है पावर जो कर सकता है, तो राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा निम्नलिखित को निर्दिष्ट कर सकती है। एक क्या कर सकती है, पहला क्या कर सकती है, उन जिलों को जिससे मिलकर कोई मंडल बना हो, उन जिलों को क्या कर सकती है, किसी भी प्रकार की सूचना अधिसूचना के द्वारा क्या कर सकती है, निर्दिष्ट कर सकती है, जिससे मिलाकर क्या बना होगा, एक मंडल बना होगा। दो, सेकंड नंबर का पॉइंट कर रहा है, उन तहसीलों को जिसमें मिलकर कोई जिला बना होगा, उस तहसीलों के बारे में बात कर रहा है जिससे मिलाकर के कोई ना कोई जिला बनाया गया होगा। तीसरे की बात कर रहा है उन गांवों को जिसमें मिलाकर कोई तहसील बनी हो, मीन्स कि ये तीनों चीज़ों के बारे में यहाँ पे बाइफर्केट करके बता दिया गया। किस चीज़ के बारे में बता दिया गया साथियों, तो राजस्व क्षेत्र का गठन कैसे होता है, धारा छः के अंतर्गत ये बात बताई गई है। और मैंने पहला, दूसरा और साथ साथ तीनों पॉइंट को मैंने आपके सामने बाइफर्केट करके रखा है। आप इसको एक बार और देखेंगे तो आपको और भी क्लियर हो जाएगा। और साथ साथ अगर आपको पीडीएफ इसका चाहिए तो law with Ronit Telegram group आप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर एज यूजुअल आपको पीडीएफ भी इसका मिल जाएगा। कह रहा है राज्य सरकार अधिसूचना द्वारा उपधारा एक में निर्दिष्ट किसी राजस्व क्षेत्र की सीमाओं को सम्मिलित, पुनः समायोजित, विभाजित करने या किसी अन्य रीति से वह चाहे तो भी हो परिवर्तित कर सकती है, या किसी ऐसे राजस्व, किसकी बात कर रहा है, किसी ऐसे राजस्व क्षेत्र को समाप्त भी कर सकती है।
किसी भी राजस्व क्षेत्र को चाहें तो राज्य सरकार अधिसूचना के द्वारा समाप्त भी कर सकती है। किसी राजस्व क्षेत्र की सीमाओं को परिवर्तित करके किसी प्रस्ताव पर इस उपधारा के अधीन कोई आदेश पारित करके पूर्व राज्य सरकार आपत्तियां आमंत्रित करने के लिए ऐसे प्रस्ताव को विहित रूप में प्रकाशित करेगी और ऐसे प्रस-, ऐसे प्रस्ताव के संबंध में की गई आपत्तियों पर विचार किसके द्वारा किया जाएगा साथियों, विचार करेगी। विचार करने की बात कही जा रही है। आगे देखिए कह रहा है कलेक्टर विहित रूप में प्रकाशित किसी आदेश द्वारा, किसकी बात कर रहा है साथियों, यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा कलेक्टर साहब की बात कर रहा है। कलेक्टर कौन होता है, जो रेवेन्यू मैटर से डील करता है, उसको हम लोग कलेक्टर कहते हैं। कलेक्टर विहित रूप में प्रकाशित किसी आदेश द्वारा तहसील के गांवों को लेखपाल, तहसील के गांव के अंतर्गत कौन होते हैं साथियों, लेखपाल होते हैं, जो कि अपने हलके में, हलके का मतलब होता है उनका क्षेत्र, अपने क्षेत्र में और लेखपाल हलकों को राजस्व हलकों में व्यवस्थित करेगा। किसके द्वारा किया जाएगा, तो कलेक्टर साहब के द्वारा किया जाएगा। अगर गांव की बात करते हैं तो किसके द्वारा, लेखपाल साहब के द्वारा किया जाएगा। लेखपाल कहाँ करेंगे, अपने हलके में। जो लेखपाल को जो क्षेत्र दिया जाएगा उसी क्षेत्र को क्या करेंगे, वो मैनेजमेंट करेंगे, उसी को व्यवस्थित करेंगे। और प्रत्येक राजस्व निरीक्षक इसके लिए भी नियुक्त किए जाएंगे कि मुख्यालय को भी उसके हलके में भीतर विनिर्दिष्ट करेगा। कौन करेगा, तो एक कलेक्टर साहब के द्वारा किया जाएगा। ऊपर जो आपने बात देखा है वो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा किया जाएगा। आगे देखिए साथियों कह रहा है इस संहिता के प्रारंभ होने के समय यथा विद्यमान मंडल, जिले, तहसील, परगने, राजस्व निरीक्षक, हल्के लेखपाल, हल्के और गांव इस धारा के अधीन विनिर्दिष्ट राजस्व क्षेत्र समझे जाएंगे। इन सभी को क्या माना जाएगा, इन सभी को राजस्व क्षेत्र माना जाएगा। साथियों यहाँ पे आप परगने शब्द ही इस्तेमाल करेंगे, यहाँ पे हल्के शब्द ही इस्तेमाल करेंगे, साथ साथ यहाँ पे आप लेखपाल वर्ड ही इस्तेमाल करेंगे, ठीक। और राजस्व निरीक्षक है तो राजस्व निरीक्षक शब्द ही आप इस्तेमाल करेंगे जब आप अपने आंसर को फ्रेम करेंगे। इन सभी वर्डों पे आपको केयर एंड प्रोटेक्शन दिखाना है, बार बार आपको इन शब्दों को अपने दिमाग में बैठाते हुए चलना है, जिससे कि आप ये शब्द भूले नहीं। यही शब्द हैं जो आपको मेन एग्जामिनेशन में अच्छे नंबर दिला सकते हैं। अगर आप उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता 2006 के अंतर्गत अगर अच्छा नंबर गेन करना चाहते हैं। साथियों जितना हो सकता है उतना मैं आप लोगों के लिए मेहनत करने का प्रयास कर रहा हूं। जो भी चीज़ आप लोगों का पॉजिटिवली कमेंट आ रहा है उन सभी चीज़ों को मैं करने का यहाँ पे प्रयास कर रहा हूं, तो आप लोग भी पीछे बिल्कुल न हटिएगा, इस बार फाइट में आप डेफिनेटली रहिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, राजस्व अभिलेखों में किस भूमि, किस भूल या किस भूल या लोप का सुधार किस प्रकार किया जा सकता है। साथियों आप सभी को पता होगा कि लैंड डिस्प्यूट्स को लेकर के तमाम केसेस हमारे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में फाइल होते हैं। जाहिर सी बात है जितने भी मामले आते हैं कहीं ना कहीं किसी सुधार को लेकर के आता है, तो किसी गाटा संख्या को मामला लेकर के आता है, किसी नक्शा को लेकर के आता है, किसी खसरा को लेकर के मामला आता है। इन्हीं सभी मामलों के पीड़ित लोग क्या करते हैं, न्यायालय का दरवाजा खटखटाते हैं और उसमें सुधार करना है तो किस प्रकार से सुधार किया जा सकता है, कौन सुधार किया कर सकता है तथा पीड़ित व्यक्ति को क्या उपचार प्राप्त है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे अपने आंसर के अकॉर्डिंग एनालिसिस करेंगे कि अगर किसी के भी नक्शे में कोई प्रॉब्लम आ जाती है, किसी के खसरा में, किसी के खतौनी में कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कराएगा अगर उत्तर प्रदेश में उसकी संपत्ति, उसका लैंड है तो। ये बात हमको कौन बताता है? तो साथियों ये बात हमको बताता है उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता अधिनियम 2006 के अंतर्गत ये हमको देखने के लिए मिल रहा है। अब देखिए राजस्व अभिलेख में यथा किस किस चीज़ की अगर गड़बड़ी हो जाती है तो उसको कैसे सुधरवाया जा सकता है। अगर किसी के नक्शे का नक्शा गड़बड़ हो जाता है, किसी का खसरा अगर गलत हो जाता है जिसको क्षेत्र पंजीकरण के नाम से जानते हैं, किसी की खतौनी में अगर किसी भी प्रकार की समस्या उत्पन्न हो जाती है उसके बारे में जिसको अधिकार अभिलेख के नाम से जानते हैं, में किसी भी प्रकार का भूल या लोप में सुधार के लिए सक्षम राजस्व अधिकारी द्वारा किया जा सकता है। किसके द्वारा किया जा सकता है साथियों? तो ये जो भी सुधार होंगे ये सक्षम अधिकारी के द्वारा ही किया जा सकता है। अब सक्षम अधिकारी कौन-कौन होते हैं उनको आप देखेंगे कि कैसे वो उनके द्वारा किया जा सकता है। फर्स्ट की बात करते हैं स्वयं संज्ञान पर धारा बत्तीस, धारा बत्तीस के अकॉर्डिंग या किसी दूसरे धारा के अकॉर्डिंग। अब आप देख सकते हैं कैसे यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ। अगर सेकंड पॉइंट की अगर हम बात करते हैं साथियों तो कह रहा है संबंधित व्यक्ति के आवेदन पर, अगर संबंधित व्यक्ति अगर उससे रिलेटेड मामला है, यहाँ पे सेकंड की बात अगर हम करें साथियों तो कह रहा है संबंधित व्यक्ति के आवेदन पर, अगर संबंधित व्यक्ति अगर पीड़ित है, अगर उसका गाटा संख्या गड़बड़ हो गया, अगर उसका खसरा संख्या गड़बड़ हो गया है, अगर उसका नक्शा गड़बड़ हो गया है, तो वो संबंधित व्यक्ति आवेदन देगा तो धारा 38 के अंतर्गत जो सक्षम अधिकारी होंगे वो उसका क्या करेंगे, वो बदलाव करेंगे, कार्यवाही करते हुए राजस्व अभिलेखों में संशोधन कर सकेंगे। किसके द्वारा किया जाएगा? तो साथियों जो संबंधित अधिकारी होंगे उन्हीं के द्वारा किया जाएगा। आगे कह रहा है संहिता की वर्तमान धारा 32 यूपी लैंड रेवेन्यू एक्ट 1908 की धारा 33 तथा धारा 39 पर ये क्या है, ये आधारित है, उसी की बात कर रहा है। नेक्स्ट की बात हम कर रहे हैं संहिता की धारा 32 एक महत्वपूर्ण प्रावधान है। किसकी बात कर रहा है? जो संहिता है, कौन सी संहिता? उत्तर प्रदेश राजस्व संहिता अधिनियम 2006 की इसकी धारा 32 एक महत्वपूर्ण प्रावधान है और राजस्व अधिकारियों का पर्याप्त समय इस धारा की व्याख्या करने तथा उसे कार्यान्वित करने में, आगे देखिए कार्यान्वित करने में व्यय हो जाता है, इसको मैनेजमेंट करने में इनका ज़्यादा टाइम लग जाता है। इस धारा में यह स्पष्ट किया गया है कि कलेक्टर के नियंत्रणाधीन रहते हुए, किसके नियंत्रणाधीन रहते हुए साथियों, तो कलेक्टर के अंडर, किसके गाइडेंस में रहते हुए, तो कलेक्टर साहब जो होते हैं, जो रेवेन्यू कलेक्ट करते हैं, उनके अधीन रहते हुए कौन कौन सा काम किया जा सकता है? कौन? तीन अधिकारी इनके अंडर में होते हैं। कौन? एक उप जिला अधिकारी साहब होते हैं, तहसीलदार साहब होते हैं तथा राजस्व निरीक्षक साहब होते हैं। इनके द्वारा ही क्या किया जा सकता है? किसी नक्शा में गड़बड़ी हो जाता है, किसी गाटा संख्या में गड़बड़ी हो जाता है, किसी खसरा संख्या में गड़बड़ी हो जाता है, किसान बही में गड़बड़ी हो जाता है, तो ये क्या करेंगे, ये सब सॉल्व कराने का काम ये करेंगे इनके निरीक्षण में। सेकंड की बात कर रहा है खो, तीन दस्तावेज जिसमें खतौनी आता है, खसरा आता है एवं नक्शा में आवश्यक परिवर्तन कर सकते हैं। किस प्रकार के परिवर्तन कर सकते हैं? आवश्यक परिवर्तन कर सकते हैं, किंतु नक्शे में संशोधन का आदेश कलेक्टर द्वारा ही पारित किया जा सकता है। बाकी किसी भी अधिकारी के पास ये अथॉरिटी नहीं होगा। अगर सिर्फ और सिर्फ ये इसको अथॉरिटी किसके पास होगा, तो साथियों कलेक्टर साहब के पास ही होगा कि वो नक्शे में अगर संशोधन करना होगा तो सिर्फ और सिर्फ कलेक्टर साहब के आदेश पे ही नक्शे में संशोधन किया जा सकता है, अन्यथा किसी भी प्रकार का कोई भी संशोधन नहीं किया जा सकता है। वो उप, उप तहसीलदार के उप उप अधिकारी के द्वारा मीन्स कि जो उप जिला मजिस्ट्रेट होते हैं उनके द्वारा, एसडीएम साहब के द्वारा नहीं किया जा सकता है, तहसीलदार के द्वारा नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट की हम बात करते हैं गौ नंबर में, तो कह रहा है उक्त अभिलेखों में तीन प्रकार के परिवर्तन दर्ज किए जा सकते हैं। कौन कौन से परिवर्तन दर्ज किए जा सकते हैं? तो पहला, समस्त ऐसे परिवर्तन जो घटित हों। कौन से समस्त ऐसे जो भी परिवर्तन है जो घटित हो। सेकंड में कह रहा है समस्त ऐसे संव्यवहार जिसको हम लोग ट्रांजेक्शन्स के नाम से जानते हैं, जिनका अभिलिखित आधारों, अधिकारों या हितों पर प्रभाव पड़ता हो, उससे संबंधित हो। नेक्स्ट की बात करते हैं साथियों, यहाँ पे थर्ड कर रहा है यदि यह साबित हो जाए कि पुराने अभिलेख में कोई त्रुटि या गलती थी तो वह उन त्रुटि गलतियों को ठीक कर सकेंगे। किसके द्वारा किया जा सकता है? तो जो मजिस्ट्रेट साहब होंगे उसी मजिस्ट्रेट साहब के द्वारा ये सारी चीज़ों को ठीक किया जा सकता है। साथ साथ में उनको असिस्ट करने के लिए कौन है? उप जिला अधिकारी साहब हैं, साथ साथ तहसीलदार साहब हैं, और उनके साथ कौन है? जो भूमि जो जो भूमि बंदोबस्त अधिकारी हैं वो भी उसमें संशोधन करवा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जो क्वेश्चन पूछा है उसी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपने अपने आंसर को फ्रेम किया। क्वेश्चन क्या पूछा था? राजस्व अभिलेखों में किस किस भूल या लोप का सुधार किस प्रकार से किया जा सकता है तथा पीड़ित व्यक्तियों को क्या उपचार है। तो साथियों अगर उनका पीड़ित जो भी व्यक्ति है, अगर ये सारी चीज़ें उनकी समस्याएं सॉल्व हो जाएगी, नक्शा अगर उनका सही हो जाएगा, खसरा संख्या उनका सही हो जाएगा, खतौनी उनकी सही हो जाएगी, तो क्या होगा, सारा उनका जो भी पीड़ित व्यक्ति का जो भी समस्या होगा वो पीड़ित व्यक्ति का समस्या क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। उसी के बारे में ये क्वेश्चन बात कर रहा था। साथियों इस क्वेश्चन को इतना ही मैं लिख करके लाया हूं। साथियों और भी आप प्लीज कमेंट करके हमको बताइए कि अब कौन से लोकल एक्ट पे आपके लिए मैं आंसर फ्रेम करके लाऊं, जिस पे आप लोगों का सबसे ज़्यादा कमेंट आएगा उसी LOCAL LAW को मैं आपके लिए कंप्लीट करके लेकर के आऊँगा और उसमें आंसर को, उससे रिलेटेड आंसर को मैं यहाँ पे डिस्कस करूंगा। साथियों एक इन्फॉर्मेशन और, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और बेल बटन दबाना तो बिल्कुल ना भूलिएगा, जिससे मैं कोई भी लेटेस्ट अपडेट लेकर के आता हूं वो लेटेस्ट अपडेट आपको आसानी से मिल सके। Thank you दोस्तों वीडियो को वॉच करने के लिए।